Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं भारती एयरटेल के बारे में। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं आज के 15 मिनट्स चार्ट की। जैसे ही स्टॉक ओपन हुआ आप देख सकते हैं यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली और लगातार गिरावट जारी है। सिक्स सेवेंटी एट रुपीज़ पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। थ्री आवर चार्ट पर भी आप देख सकते हैं स्टॉक बार बार ऊपर जाने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से गिरावट जारी हो जाती है। तो अगर यही गिरावट जारी रहती है तो नीचे की तरफ सिक्स सेवेंटी रुपीज़ का एक सपोर्ट लेकर चल सकते हैं। अगर यही गिरावट जारी रहती है और ये सपोर्ट भी ब्रेक हो जाता है तो देखिए छः सौ साठ रुपये की तरफ गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। तो ये होने वाले हैं सपोर्ट्स। टारगेट्स की अगर बात करें तो ऊपर की तरफ अगर शानदार तेज़ी स्टॉक दिखाता है तो सात सौ बीस रुपये का एक टारगेट ऊपर की तरफ स्टॉक अचीव करेगा। तो सेवन ट्वेंटी रुपीज़ का टारगेट और ये जो सपोर्ट हमने आपको बताया है इस पर आपको ध्यान रखना है। देखिए अब बात करते हैं क्या इन लेवल्स पर फ्रेश बाइंग करना चाहिए नहीं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों सात सौ पंद्रह रुपये का एक रेजिस्टेंस लेवल है, सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ का जो लेवल है इसको पहले क्रॉस होने दे तभी कोई बाइंग का मौका बनेगा। तो दोस्तों सात सौ पंद्रह रुपये का इंतज़ार करें, जैसे ही स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करता है एक शानदार मौका बन सकता है। तो यही स्ट्रेटजी अभी अपने अपनानी है हमें, वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाएं, नो फ्रेश बाइंग। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। सपोर्ट्स का खासा ध्यान रखें, स्टॉप लॉसेस लगाकर काम करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।